So as a NEET aspirant अगर आप फर्स्ट टाइम अपना NEET का देने जा रहे हो तो ऑफकोर्स अभी आप ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में हो गए आपके लिए बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है बोर्ड्स और NEET को साथ में मैनेज कर पाना। पूरे साल तो हमने जैसे तैसे स्कूल में कम मार्क्स ला ले क्योंकि हमें पता था कि इंटरनल्स के मार्क्स तो स्कूल दे ही देती है। लेकिन अब जब एक्चुअल टाइम आ चुका है बोर्ड्स में जहाँ हमें एक्चुअली पढ़ाई करनी पड़ेगी और हमें अच्छे से मार्क्स लाने पड़ेगी क्योंकि सबसे ज़्यादा वेटेज बोर्ड के पेपर का ही होता है। तो how to manage this twelfth standard along with your NEET exam और ये वीडियो आप कंप्लीटली देख लेंगे तो आपको पूरा अच्छे से क्लियर हो जाएगा how to manage both of them that too very smartly very efficiently और आपका ना NEET से आपका कॉन्टैक्ट हटने वाला है और ना आप बोर्ड्स में कम टाइम में आप कम मार्क्स लाओगे, आप कम टाइम में ज़्यादा ही मार्क्स ला लोगे अगर आपने वीडियो की जो चीज़ें मैं बताऊँगा उनको, उनको आपने अच्छे से फॉलो किया। So in case you are new here, this is Om Mishra, currently pursuing my MBBS from GMC Vadodara under the MS University, and I have cleared my NEET 21 with an overall score of 639 marks. First of all, there are two cases, दो टाइप के बच्चे होने चाहिए इस केस में। First of all case one जिनको एक्चुअली बोर्ड्स की बिल्कुल परवाह नहीं है and they are enough blunt कि मेरे बोर्ड्स में एटी भी आ जाएंगे, मुझे नहीं फर्क पड़ता, मुझे अपने बोर्ड्स के परसेंटेज शो ऑफ नहीं करने to to society, to the parents, to the family member जो भी हैं, and they are completely devoted to their exams. जो रीडिंग वेकेशन एक दो हफ्ते का मिलता है, जो दस दिन का मिलता है, आप उसमें में भी तैयारी चालू कर सकते हो और उसके बाद आप जितना आप पुल ऑफ कर सकते हो वो दस दिन में, फिर एग्जाम के बीच में जो गैप आएगा उसमें जितना पुल ऑफ कर सकते हो आप उतने में सेटिस्फाइड हो। एंड केस टू आता जो एक्चुअली थोड़े बहुत you know अभी भी ऑब्सेस्ड हैं कि बोर्ड्स लाओ एंड ऑल that. ऑल्दो ये पहले ऐसा होता था कि पहले NEET और ऐसी एग्जाम्स नहीं होती थी तो लोगों को बोर्ड्स के बेस पे उनका करियर डिसाइड होता था, जो कि अब ऐसा नहीं है। बड़े सुपरस्टिशन होता है कि ट्वेल्थ में बोर्ड में कितने हैं तो कुछ लोग को एक्चुअली में लाना भी रहता है, that's good also. First of all जो केस वन की मैंने बात की उसमें आप एटलीस्ट इतने इनफ कॉन्फिडेंट होने चाहिए कि आपके पीसीबी में मिला के कुछ 75 परसेंटेज क्रॉस होने चाहिए। दैट इज रफली द I know कि इतना कुछ क्राइटेरिया है NEET में लाने का। उसके साथ आप बोल सकते हो कि हाँ मुझे फर्क नहीं पड़ता, मैं दस दिन पढ़ूंगा तो मैं एटलीस्ट 75 टू 80 अपने पीसीबी में क्रॉस कर लूंगा। केस टू की बात करता हूँ, जो बच्चों को एक्चुअली में बोर्ड्स में अच्छा लाना है उसके साथ साथ NEET के साथ भी उन्हें कनेक्टेड रहना है, जिसमें मैंने दो पार्ट में उन बच्चों को डाल दिया है। फर्स्ट ऑफ ऑल जिन्होंने पूरे साल अपनी एनसीईआरटी बहुत अच्छे से पढ़ी है, NEET प्रिपरेशन के वक्त भी उन्होंने फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी की बहुत अच्छे से एनसीईआरटी पढ़ी क्योंकि वो NEET के लिए प्रिपरेशन कर रहे थे। एंड सेकेंडली मैंने वो केस में डाला है बच्चों को जो NEET की तैयारी तो कर रहे थे लेकिन मेनली उनका फोकस अपने मॉड्यूल्स और अपने नोट्स पर ही था और फिजिक्स जैसे सब्जेक्ट की तो उन्होंने एनसीईआरटी पढ़ी भी नहीं है। तो फॉर दो स्टूडेंट जिन्होंने एनसीईआरटी पूरे साल अच्छे से पढ़ी है तीनों सब्जेक्ट की, उनको सिर्फ मिनिमम वन मंथ चाहिए प्रिपरेशन के लिए, और जिन्होंने फिजिक्स और केमिस्ट्री की एनसीईआरटी बिल्कुल नहीं पढ़ी है पूरे साल और उन्होंने पूरे साल NEET प्रिपरेशन के लिए अपनी कोई भी अच्छी कोचिंग की मॉड्यूल और अपने नोट्स यूज़ किए हैं रादर देन यूजिंग और एनसीईआरटी, क्योंकि बायो में तो सभी एनसीईआरटी यूज़ करते हैं, ये ट्रू है। लेकिन ये दो सब्जेक्ट में अगर आपने एनसीईआरटी यूज़ नहीं की तो आपको मिनिमम मिनिमम थ्री मंथ्स चाहिए अपने बोर्ड्स की प्रिपरेशन के लिए। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं वो स्टूडेंट की प्रिपरेशन टाइम बता देता हूँ जिनको सिर्फ एक महीना अच्छे से पढ़ना है बोर्ड्स के लिए, क्योंकि उन्होंने अपने पूरे साल एनसीईआरटी पढ़ी थी। और आपको इंडिविजुअली सब्जेक्ट में क्या करना है मैं वो बता देता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल फिजिक्स में आपने, आप बहुत ही अच्छे एस्पिरेंट हो गए तो भी आपने अपनी एनसीईआरटी उतनी अच्छे से नहीं पढ़ी, तो आपको अपनी प्रिपरेशन एनसीईआरटी से ही करनी है, ये आप सोच के रखो।
आपको मेनली अपना फोकस रखना है राइटिंग प्रैक्टिस पे। आपको फिजिक्स में राइटिंग प्रैक्टिस बहुत चाहिए not in terms of solving वो आपने पूरे साल बहुत अच्छे से सॉल्व किया, लेकिन in terms of all the subjective theoretical question जो आ सकते हैं। आपको रेगुलरली हर दिन डेरिवेशन की प्रैक्टिस करनी है। सारे वो पाँच मार्कर क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है जो जनरली आते हैं। आपको पता है लेंस हुआ रे ऑप्टिक्स वेव ऑप्टिक्स कितने भी, कितने सारे ऐसे टॉपिक है जो you know fix ही रहते हैं कि पाँच मार्क्स का इसमें से शॉर्ट नोट जो हमारे बोर्ड में होता है वो आता ही आता है। तो वो आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है। उसके साथ साथ जितने भी डायग्राम्स होते हैं डिवाइसेस के हैं, आपको पता है आपके एनसीईआरटी में इतने सारे डायग्राम्स है जो फाइव मार्कर में बनाने होते हैं, उनकी आपको प्रैक्टिस करनी है। उसके साथ साथ आपके साथ दस साल के पेपर आपके पास होने ही चाहिए। आप ऐसे ब्लंटली सारे टॉपिक्स करके जाओ, एक महीने में वो पॉसिबल नहीं है, बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा and it's not a smart way. आपके पास दस साल के पेपर होने चाहिए, एनालाइज करो, एक लिस्ट बना लो, पाँच मार्क्स में पिछले दस साल से ये पूछे गए हैं, शॉर्ट नोट्स में ये पूछे गए हैं, एंड वन मार्कर तो आप ऐसे भी कर लो, क्योंकि आप सब वैसे भी NEET के लिए ऑब्जेक्टिव वे में ही पढ़ते हो। मेन आपका फाइव मार्कर और थ्री मार्कर के लिए लास्ट दस साल के पेपर देख के एनालिसिस कर लो। सेम केमिस्ट्री में, केमिस्ट्री में उतना फाइव मार्कर आपको you know subject wise learn करने की जरूरत नहीं है, बट आपकी केमिस्ट्री में एटलीस्ट एटलीस्ट बोर्ड्स का फायदा उठाओ और इसी चक्कर में अपनी पूरी एनसीईआरटी के एक सॉल्ड एग्जाम्पल एक्सरसाइज, जितनी भी you know organic name reaction जितनी भी होती हैं, वो जो आपके सॉल्ड एग्जाम्पल एनसीईआरटी में दिया रहता है, chain reactions A to B, B to C, ऐसे सब आते हैं अपने बोर्ड्स के पेपर में, ये सब की प्रैक्टिस कर लो। क्योंकि ऑल्दो तो मैं कहता हूँ कि एनसीईआरटी केमिस्ट्री की सॉल्व करो, लेकिन फिर भी लोग अपनी मॉड्यूल्स में ही घुसे रहते हैं, अपनी पीवाईक्यूज में ही लगे रहते हैं, वो लोग एनसीईआरटी को पूरी नेग्लेक्ट करते हैं। तो एटलीस्ट बोर्ड्स का फायदा उठाओ कि आप अपनी केमिस्ट्री की पूरी एनसीईआरटी की एक्सरसाइज, सॉल्ड एग्जाम्पल, इंटेक्स्ट क्वेश्चन सब कर लो, क्योंकि बोर्ड्स में तो रिपीट ही होते हैं। बोर्ड्स केमिस्ट्री का बताऊँ तो आपकी एनसीईआरटी की एक्सरसाइज और पीवाईक्यू से बाहर कुछ नहीं आता। स्पेसिफिकली इनऑर्गेनिक में आपको बहुत ज़्यादा चीज़ें you know subjective में मेमोराइज करनी पड़ेंगी। डी एन एफ ब्लॉक हुआ, पी ब्लॉक इतना बड़ा चैप्टर हुआ, मेटलर्जी हुआ, इसमें से बहुत सारी चीज़ें जो आपको instead of you know one liner जो अभी तक आप सिर्फ रीड कर लेते थे, अब आपको ऐसे सब्जेक्टिव वे में याद करना पड़ेगा अगर ये फाइव मार्कर आ गया तो मुझे क्या क्या करना है। And of course writing practice से सारे फाइव मार्क्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बायो में, बायो की तो एनसीईआरटी हम सब सबसे ज़्यादा पढ़े रहते हैं, तो उसमें थोड़ा कम हार्डवर्क रहेगा। ऑफकोर्स आपने बायो की एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन पढ़ी है, बट अगर अगेन आपको ये पूरे वन एंड हाफ मंथ या जो वन मंथ है आपका, आपको अपना फोकस पूरा शिफ्ट कर देना है you know subjective वे में। आपको अगेन फाइव मार्कर जितने भी आते हैं उन सबकी लिस्ट बना लेनी है। एंड पूरे साल आपने प्री बोर्ड्स दिए होंगे, इतने सारे स्कूल एग्जाम्स दिए होंगे, उससे भी आपको आइडिया लगेगा होगा कौन से चैप्टर से फाइव मार्कर क्या क्या आ सकते हैं, कौन से शॉर्ट नोट्स टॉपिक हैं, वो सब आपको प्रिपेयर करने हैं। एनसीईआरटी के डायग्राम्स की प्रैक्टिस अच्छे से कर लेना। सबसे पहले आप बना लोगे तो एटलीस्ट वो एनसीईआरटी के डायग्राम में NEET में भी हेल्प होने ही वाली है। उसके साथ साथ आपको हर दिन एक एक घंटा अपने जो एक्स्ट्रा दो सब्जेक्ट आपने लिए होंगे, जिसमें से इंग्लिश तो एक आपका कंपलसरी होगा। मैंने पर्सनली फिजिकल एजुकेशन लिया था जो मेरा फिफ्थ सब्जेक्ट था। कुछ लोग सी एस भी लेते हैं, इट डिपेंड्स अपॉन यू. लेकिन जैसे फिजिकल एजुकेशन मैंने इसीलिए लिया था क्योंकि मुझे पता वो एंड टाइम पे भी पढ़ के उसमें मार्क्स बहुत अच्छे ला जा सकते हैं। एंड मैंने लास्ट दो हफ्ते में से फिजिकल एजुकेशन पढ़ा था, मेरे सेवेंटी में से सिक्सटी नाइन आए थे बोर्ड्स में, क्योंकि उतना कुछ पढ़ने जैसा नहीं होता। सेम मेरे इंग्लिश में भी ऐसे बहुत अच्छे आ गए थे, क्योंकि लास्ट वन मंथ आप हर दिन एक एक घंटा दो स्टोरीज को, जो इंग्लिश में जितनी भी लिटरेचर स्टोरीज होती है, आपका काम आसानी से बन जाएगा। ओके, सो जो आपका वन मंथ का स्पेन है जहाँ पे आप सिर्फ बोर्ड्स की तैयारी करते रहोगे, तो मेनली आप अपनी एनसीईआरटी पढ़ रहे हो डेली बेसिस पे, आप अपने एनसीईआरटी का ही कंटेंट, एनसीईआरटी के ही डायग्राम्स, वही सब आप पढ़ रहे हो। लेकिन मेन पॉइंट जो लोग कहते हैं कि आप NEET से डिस्कनेक्ट हो जाते हो, वो होता है एमसीक्यू प्रैक्टिस। मेन हम एमसीक्यू प्रैक्टिस नहीं कर पाते एक महीने, जो हम लोग कहते हैं कि आप NEET से पूरा डिस्कनेक्ट हो जाओगे, बाकी आप कंटेंट तो सेम ही पढ़ रहे हो।
तो ये आपकी एमसीक्यू प्रैक्टिस को वापस रीगेन करने के लिए आपको कुछ नहीं करना, आपको अपनी मॉड्यूल्स, अपने नोट्स, ये सब आपको कुछ नहीं पढ़ने, ये सब आप साइड ही रख दो। आपके आजू बाजू सिर्फ आपकी सारी सब्जेक्टिव बुक्स ही होनी चाहिए। लेकिन आप जो फ़ोन यूज़ करते हो उसमें कुछ ऐसे ऐप्स रखो जो आपकी NEET की रेगुलर बेसिस की प्रैक्टिस करा सके। For example you can use the app Memoneet, जहाँ पे थर्टी थाउजेंड प्लस क्वेश्चन है जो एनसीईआरटी के एक लाइन से बने हुए हैं। तो आप पूरे दिन अपना बोर्ड्स की प्रिपरेशन करो, सिर्फ दिन का आधा घंटा या फोर्टी फाइव मिनट्स या जो भी आप पीरियड में बहुत टायर्ड होते हो, आप एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन यहाँ पे एमसीक्यूज हैं थर्टी थाउजेंड प्लस जो आप डेली बेसिस पे you know solve कर सकते हो फ्री टाइम में। उसके साथ साथ लोग इस साल एजर्शन रीजन इतने आ चुके हैं कि लोग you know अब एजर्शन रीजन बहुत प्रैक्टिस करते हैं। तो आपका वो एक महीने फोमो ना रहे तो इस पर एजर्शन रीजन क्वेश्चन भी भर भर के हैं, वो भी प्रैक्टिस कर सकते हो। और अगेन आप अपने एनसीईआरटी की नॉलेज अप्लाई करोगे तो आपका बोर्ड्स का भी रिवीजन साथ ही में चल ही रहोगा। उसके साथ साथ सिर्फ फिजिकल केमिस्ट्री के सारे फॉर्मूलाज आपको याद रहें और आपके ऑर्गेनिक नेम रिएक्शंस याद रहें। इस ऐप में तीन तरीके से ये दो चीज़ को याद कराने के, फ्लैश कार्ड्स वाले क्वेश्चन, जंबल वर्ड वाले क्वेश्चन और मैच द कॉलम वाले क्वेश्चन, जिससे आपका ऑर्गेनिक नेम रिएक्शन और फिजिकल केमिस्ट्री के फॉर्मूलाज अच्छे से रिवाइज हो जाएंगे। Also Memoneet contains all the PYQs of the NEET exam, जो आपको मैं नहीं कह रहा एकदम अच्छे से बैठ के सॉल्व करो, बस एक रफ पेपर लो, डेली बेसिस पे सॉल्व करते रहो। यहाँ पे हिंट्स एंड सोल्यूशन इतने अच्छे से सब आपके दिए हुए हैं कि बस आप उसको देख लो कि आपका अप्रोच सही था, उसके बाद आगे बढ़ो। सेम फिजिक्स में भी पीवाईक्यू हर साल इतने नए टाइप के आते रहते हैं कि हमें लगता है कि काश सेम पीवाईक्यू की बस वैल्यू चेंज कर दे, मैं तीन चार बार प्रैक्टिस करूं ताकि माइंड में रिटेन रहे। Memoneet app has that quality also. उसने फिजिक्स के वो जो नए टाइप के क्वेश्चंस NEET में पूछे गए हैं, ऐसे उसने वैल्यू चेंज करके दो तीन टाइप के क्वेश्चन बना दिए ताकि आप उनको रिवाइज कर लो और आपके माइंड में अच्छा वाला जो कॉन्सेप्ट है वो आपके रिटेन रहे। So like this will be connected to your board exam as well as to your NEET exam, और बहुत स्मार्टली आप दोनों चीज मैनेज कर सकते हो। एंड इतने वेराइटी ऑफ टाइप्स के आप एमसीक्यू सॉल्व कर सकते हो, इससे आपको बोरियत भी नहीं होगी, चाहे वो फ्लैश कार्ड्स हुआ, मैच द कॉलम हुआ, NEET के पीवाईक्यू क्वेश्चन हुए, एंड ये सब आपको अच्छे प्रॉपरली हिंट एंड सोल्यूशन के साथ मिल जाएंगे। So go and download this app, link is in the description and also in the pin comment, and do let me know the review of this app कि आपको कितना ज़्यादा बेनिफिशियल हुआ आपके बोर्ड्स की प्रिपरेशन के टाइम पे भी। And now lastly for दो स्टूडेंट जिन्होंने पूरे साल सिर्फ बायो की एनसीईआरटी अच्छे से पढ़ी क्योंकि उनको अपनी कोचिंग की टेस्ट सीरीज निकालनी थी, उन्होंने फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए तो एनसीईआरटी पढ़ी नहीं, वो लोग अपनी कोचिंग का ही मटेरियल पढ़ते थे। तो आपको अभी इसी समय सब छोड़ के अपनी केमिस्ट्री और फिजिक्स की एनसीईआरटी पढ़ना चालू कर देना चाहिए, क्योंकि एक महीने में आप इतना बड़ा कंटेंट पढ़ो एनसीईआरटी से और उसको रिटेन रख पाओ पॉसिबल नहीं है। Specifically if I tell about my case, तो मेरा क्या था, मैं केमिस्ट्री और बायो की तो एनसीईआरटी पूरे साल अच्छे से पढ़ रहा था, फिजिक्स की मैं पूरी नेग्लेक्ट कर रहा था एनसीईआरटी। फिर हुआ क्या, मैं बोर्ड्स के वन मंथ पहले लेके बैठा फिजिक्स के एनसीईआरटी, जो मैंने कुछ चैप्टर्स पढ़े थे लेकिन इतने अच्छे से नहीं पढ़े थे जैसे मैंने फिजिक्स और बायो के पढ़े थे। हुआ क्या कि उतना मैंने टाइम नहीं दिया, उतने मैंने मल्टीपल प्रैक्टिस नहीं की, उतनी डेरिवेशंस की और एनसीईआरटी की लाइनें मेरे माइंड में इतनी रिटेन नहीं थी, तो मेरा बोर्ड एग्जाम में फिजिक्स में उतना अच्छा फ्लो नहीं हो पाया था जितना मेरा you know physics जितना मेरा केमिस्ट्री एंड बायो में हो पाया था। तो मेरे बायो केमिस्ट्री में रफली 94 95 थे, बट फिजिक्स में मेरे कुछ अप्रॉक्सीमेटली 80 हो गए थे। तो मैं कह रहा हूँ अगर आपने फिजिक्स की एनसीईआरटी अच्छे से नहीं पढ़ी, केमिस्ट्री की भी, तो आप अभी से आप चालू कर दो पढ़ना, तभी आपको दो तीन महीने तक आप उसको पढ़ोगे तभी आपको रिटेन रहेगा। और उसके साथ साथ वो सारी चीज़ें आपको करनी है जो 1.5 मंथ प्रिपरेशन वाले बच्चों के लिए मैंने अभी कही थी कि आपको पीवाईक्यूज करने हैं, diagram practicing practice and stuff and all. तो वो सब के साथ साथ आपको अभी से अपना सब कुछ छोड़ के सिर्फ आपको अपनी एनसीईआरटी पढ़ना चालू कर देना है। So like this you can manage your board as well as your NEET exam. आपका सिलेबस सेम है, आपकी बुक सेम है, तो आपको कुछ लॉस नहीं होने वाला।
जो लॉस हो रहा था वो था एमसीक्यू ना सॉल्व कर पाने की प्रैक्टिस। एंड बिलीव मी, एक डेढ़ महीने अगर आप टेस्ट सीरीज भी नहीं दे रहे हो ना, कुछ उसमें पहाड़ नहीं टूट जाएगा। आप एमसीक्यू प्रैक्टिस कर रहे हो, आपको मेन अपनी स्पीड बढ़ानी है, तो उसके बाद आप फिर ढेर सारी टेस्ट सीरीज देना। NEET आपका जून तक होने वाला है। Rather than completely being disconnected from the NEET, आप ऐसे अपना स्मार्टली बोर्ड और NEET को मैनेज कर सकते हो। So I hope you like my video, all my strategies that I you know share with you all. So like my video, subscribe to my channel, and we'll meet in the next video. Till then, take care and bye bye.